जय हिंद बच्चों, this is Munish Kumar and I welcome to all of you in this video. बच्चों, इस वीडियो में आज हम क्लास थर्ड की Marigold बुक की नाइन्थ यूनिट की story he is my brother discuss करने जा रहे हैं। ही इज़ माय ब्रदर एक स्टोरी है जो कि नाइन्थ यूनिट में है। तो he is my brother means वह मेरा भाई है। तो लेट्स सी, चलिए स्टोरी शुरू करते हैं। वंस अपॉन अ टाइम, एक बार की बात है, there was a small hill, एक स्मॉल हिल थी, छोटी सी हिल थी। हिल मीन्स पहाड़ी। A path went up the hill, एक रास्ता उस पहाड़ी के ऊपर को जाता था। It went through thick and lovely woods of pine and fir trees. ये जो रास्ता था जो जाता था उस पहाड़ी को, वो बहुत ही थिक, घना और लवली वुड्स, घना और प्यारा प्यारे जंगल, किसके जंगल थे? पाइन और फर ट्रीज के, उससे घिरा हुआ था। People often walked on it to a holy place. लोग अक्सर वॉक्ड ऑन, चलते थे इस पे, टू ए होली प्लेस, एक होली प्लेस, होली प्लेस होते हैं पवित्र स्थान, प-, पवित्र स्थान पर जाने के लिए लोग अक-, अक्सर इस पर चलते थे। वन डे, एक दिन, when the, when the sun shone high in the sky, जब आसमान में सन जो था, सूरज जो था, शोन चमक रहा था, high in the sky, many people, कई लोग, वर सीन, देखे गए, क्लाइंबिंग अप द हिल, पहाड़ी पर चढ़ते हुए। दे वर क्लाइंबिंग, वो क्लाइंब कर रहे थे, चढ़ रहे थे, slowly and carefully, slowly means धीरे धीरे, एंड केयरफुली, केयरफुली मीन्स सावधानी पूर्वक। ठीक है, तो चलिए आगे बढ़ते हैं। अ गर्ल, एक लड़की, आल्सो क्लाइंब द हिल, उसने भी हिल को क्लाइंब किया, कर रहे थे, कर रही थी एक लड़की भी, विद देम, उनके साथ ही, उन लोगों के साथ ही। क्लाइंब मीन्स चढ़ना। तो ये देखिए लड़की है यहाँ पे।
Her name was Meena उसका नाम मीना था। Meena was twelve twelve years old जो मीना थी वो बारह साल की थी। She carried उसने उठाया हुआ था अ स्मॉल बॉय एक छोटा सा बच्चा ऑन हर बैक अपनी बैक पे, अपनी पीठ पे। You can see here यहाँ पे आप देख सकते हैं, देखिए, मीना ने जो कि बारह साल की थी, उसने अपनी पीठ पे एक छोटे से बच्चे को उठाया हुआ था। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे बढ़ते बच्चों। He was four years old वह चार साल का था। His hair was curly उसके जो बाल थे वो घुंघराले थे। His eyes were black उसकी जो आँखें थी वो काली काली थी ब्लैक थी। And his face was as fresh as the morning dew और जो उसका फेस था वो एज फ्रेश उतना ही ताज़ा था जितना कि सुबह सुबह मॉर्निंग ड्यू सुबह सुबह जो ड्यू होता है ना पानी की तरह ओस की, ओस को बोलते हैं ड्यू जो ओस की बूंदें होती है उस तरह उसका जो चेहरा था वो फ्रेश था, चमक रहा था। एज द सनशाइन डांस्ड जैसे ही सनशाइन सूरज की रोशनी dance through the trees trees से होते हुए आई, पेड़ों में से होते हुए ज़मीन पर वहाँ पे आई, पहाड़ी पे आई, मीना क्लाइम्ड द हिल मीना ने हिल को, जो पहाड़ी को चढ़ना था वो स्लोली स्लो स्लो शुरू कर दिया एंड स्टेडीली लेकिन लगातार चलती गई। तो बेटा बहुत अच्छी सेइंग है haste makes waste slow and steady wins the race मतलब हेस्ट जो होती है, जल्दबाजी होती है, हमेशा वेस्ट जाती है, लेकिन स्लो एंड स्टडी जो हम धीरे धीरे लेकिन लगातार करते हैं, वो हमेशा विंस द रेस हमेशा हम जीत जाते हैं उसमें। तो यही काम मीना करी थी, उसने स्लोली एंड स्टेडीली वो क्लाइंब हिल पहाड़ी को चढ़ती गई। मीना वॉज़ हैप्पी मीना खुश थी। The boy was also happy लड़का भी खुश था। A man in the group उस ग्रुप में एक आदमी ने लुक्ड एट मीरा मीना मीना की तरफ़ देखा।
He felt sorry for at for her उसको उस पर बहुत दुख हुआ, उस लड़की को, मीना को देखकर। अब क्या दुख हुआ आपको समझ ही लगी होगी कि इतनी, एक तो पहाड़ी पे चढ़ रहे हैं, ऊपर से इतनी इतनी गर्मी हो गई है, जो सन है वो शाइन करने लग गया ब्राइटली तो इसको, इसने कंधे पे बच्चे को उठाया हुआ है, उसको ये देख के बड़ा दुख हुआ कि इसको, उसको लगा ना कि बच्चे को उठा के चलना कितना मुश्किल है। ही आस्क्ड हर उसने पूछा उससे माय चाइल्ड मेरी बच्ची वाई आर यू आपने क्यों कैरिंग ए बॉय उठाया हुआ एक लड़का ऑन your back अपनी पीठ पे, आपने अपनी पीठ पे ये बच्चा क्यों उठाया हुआ है? Don't you feel his load क्या तुम्हें इसका लोड जो है, भार जो है, महसूस नहीं हो रहा? डोंट यू फील ठीक है, आगे बढ़ते बच्चों। Meena looked at him Meena ने उसकी ओर देखा। इन वंडर हैरानी में हैरानी में देखा। शी कुड नॉट अंडरस्टैंड वो समझ नहीं सकी। कौन? Meena. She could not understand him उसको समझ नहीं सकी अच्छे से। Her brother was unable to walk जो उसका भाई था, वो चल नहीं सकता था unable to walk Meena asked Meena ने पूछा लोड भार ऑफ़ कोर्स नॉट बिल्कुल भी नहीं, बेशक, बिल्कुल भी नहीं। ही इज़ माई ब्रदर वो तो मेरा भाई है। तो बेटा दिस इज़ द स्टोरी ये स्टोरी थी। ये स्टोरी बेटा एक बहुत अच्छा मॉरल लेसन हम सबको सिखाती है। ये कहने को स्टोरी बहुत छोटी है और आप सोचोगे कि स्टोरी तो ख़त्म भी होगी, इसमें कुछ पता नहीं लगा कि क्या कहा स्टोरी में। तो ये जो स्टोरी है, ये एक्चुअली हमें बताती है कि अगर हम किसी चीज़ को अपना समझ के करेंगे तो वो हमें भार नहीं लगेगा। जैसा कि मीना ने चार साल का जो बच्चा था वो उठाया तो हुआ था, भार तो नेचुरली है बेटा उसमें होएगा ही, लेकिन उसको भार नहीं लग रहा था क्योंकि वो उसको, वो उसका अपना भाई था। तो उस, उसने कहा कि नहीं कैसा भार, मेरे को कोई भार नहीं लगा, मुझे तो इंजॉय कर रहा मैं तो मज़ा मज़े से बच्चे को उठा रही हूँ क्योंकि ये मेरा भाई है। तो बेटा इसी तरह हम ये कहना चाहेंगे इस स्टोरी के माध्यम से कि हमने अपने आस पड़ोस में अपने माता पिता की, भाई बहन की और उसके साथ साथ में आस पड़ोस में जो हमारे फ्रेंड सर्कल में बच्चे हैं, जो हम, जो हमारे नोन है, उनकी भी जो सेवा है, उनकी भी जो हमने सेवा करनी है, वो इसी तरह बोझ समझ के नहीं, भार समझ के नहीं, भाई समझ के करनी है।
ठीक है? देखो, भार, भा से भार और भा से भाई होता है। तो आपने, और बी से ही बर्डन और बी से ही ब्रदर होता है। तो आपने बर्डन नहीं मानना, भार नहीं मानना, ब्रदर भ्रातृत्व भाव रखना है, ब्रदरहुड रखना है और इस तरह सोसाइटी की, समाज की सेवा करनी है। ठीक है बच्चों? तो दिस इज़ द स्टोरी ये स्टोरी थी एक बहुत अच्छी स्टोरी जो एक बहुत अच्छा मॉरल हमें दे रही है। इस स्टोरी के माध्यम से हम सीखे हैं। तो अगर आपको स्टोरी अच्छी लगी तो इसको अपने बाकी फ्रेंड्स के साथ भी सर आ, के साथ भी शेयर करो और इस तरह की और स्टोरीज देखने के लिए लाइक और सब्सक्राइब करो my YouTube channel Munish Kumar the educator. तो इस यूट्यूब चैनल पे इस तरह की ढेर सारी story second class, third class, fourth class, fifth class, sixth class, seventh class, eighth class की काफ़ी स्टोरीज आपको देखने को और पढ़ने को मिलेगी। So thank you very much for watching this video. Thanks a lot.